ख्वीकली बात करते हैं खबरों वाले शेर्स की शरद हमारे साथ जोड़ जुके हैं शरद गुर्मवानी बताइए सबसे पहले क्वाटर फोर के जो बिजनस अपडेट आ रहे हैं उससे शुरुबात कीजिए बिलकुल क्वाटर फोर की अपडेट में जो है बजाज फाइना वही इंडेसिंट बैंक के कहेंगे तो लाजली इन लाइन आये हैं उतना भी स्ट्रॉंग नहीं आया है यहां पर नेट एडवांसेज और डेपोजिट्स तो दस परसेंट के ऊपर दोनों साइट गये हैं यह औरो यह बेसे हाला कि जो उनकी कासा नंबर यहां पर थोड़ी की सिक्वेंशल इंप्रॉब्मेंट आई है वही इसेफ स्मॉल फाइनस बैंक के बारे में बात करें तो लाजली इन लाइन सेट अफ नंबर देखने मिले हैं हाला कि जो एसेट कॉलिटी है वहां पर थोड़ी सी डिटोरीशन जरूर आई है अब बात करेंगे आवास फाइ तीन परसेंट यरनिया बेसिस पर हाला कि रियलाइज़ेशन उसमें जो है एक अच्छी इंप्रूब्मेंट देखने मिली है तो यह आपकी क्यूफोर अपडेट से जो आज दिन के ट्रेड में फोकस में रहेंगे ठीक है तो यह है कि आज के अपडेट इसके लावा खबरोवाले शेर्स कौन कौन से हैं जी बिलकुल खबरोवाले शेर्स में फोकस करेंगे तो सबसे पहले प्रेस्टीज एस्टेट प्रोजेक्ट साता है यहां पर उन्होंने एक इंपॉर्टन अकॉजिशन बैंगलोर के लाइंड में की हैं साड़े 400 कोड का इंवेस्टमेंट लेकिन एक्सपेक्ट कर रहे कि जो ग्रॉस डवलप्मेंट वैल्यू आएगा इस रेसिदेंशल प्रोजेक्ट का वह चार हजार पांच सो करोड हो सकता है हीरो मोटो को भी फोकस में रहेगा यहां पर थोड़ी सी ने प्रदिश की वह शुरू हो गई है मार्च में तो यहां पर जरूरी स्टॉक को फोकस में आज भी रखेंगे नेसले को भी एक राहत मिली है एने साडिये से जो मैगी नूडल्स के चल रहा था अब उसको डिसमिस कर दिया गया है उन्होंने पहले जो आर्बिट्रेशन प्र फरने से जो पूरी कमिशन को स्टार्ट करती है वह पहले तिमाई विचसल 2025 से स्टार्ट होने वाला है आयोल केमिकल और फार्मा भी फोकस में रहने वाला जो यूरोप की मेडिकल अथारिटी होती है उन्होंने एक टाइप से अप्रूवल दे दिया है मसल रिलाक्सिंग ड से और यह और का कंबाइंड वैल्यू है वह लगभग 1511 करोड रूपय का है तो आप सोच सकते हैं और और जो मार्केट कैप लगभग 75% का मार्केट का तो और ही मिल गया है तो इस स्टॉक को भी अपने रडार में रखिएगा और आखिर में सिपला भी फोकस में रहेगा छ छे फॉर्म 483 observations आये हैं उनके पाताल गंगा के प्लांट पे थोड़ी नेगेटिव जरूर है लेकिन उतनी भी नेगेटिव नहीं है कि यह प्लांट से कम से कम आप कह सकते सिर्फ 5% तक का ही revenue contribution आता है तो आमाउंट जो है ऑफकॉस थोड़ा चोटा है बट नेवर्देलेस नेगेटिव डवल्प्मेंट जरूर है तो यह सारे स्टॉक्स है जो आपके आज रडार में होने चाहिए यहां पर हल चल देखने मिल सकती है बिल्कुल बहुत बहुत है शुक्रिया शरद आपका पूरा अनालिसिस करने के लिए सारी खबरों का तो यह कुछ स्टॉक्स है जिन्हें आप अपनी रडार पर रखिए सिपला राशी परी फेरेल्स जैसे स्टॉक्स आज फोकस है